विस्ट एर के सेकेंड सेमेस्टर में आयों ए सभी जूनियर का मेरी तरब से येलकम, बेटा आप लोगों को फिर से कुछ सब्जेक्ट लगाये नहीं होंगे, जिसका सेकेंड सेमेस्टर में फिर से एक्जाम होगा, हाला कि Locked Download चुका है, College चल नहीं रहा है, आप लोग की किस्मत ही वेखा समझे कि जब भी कोई नया चीजी स्टार्ट करते हैं, आप लोग तब तक कुछ नया कांड हो जाता है बट कोई बात नहीं, ठीक है, जो भी चल रहा है, हमें situations के साथ deal करने आना चाहिए अगर हम situations के साथ deal कर लेते हैं, तो हमारे लिए कोई बीचीज बड़ी बात नहीं है चले बैटा, तो हम लोग ज़्यादा फालतु की बाते ना करते हैं, मुद्दे पर आते हैं, कि मैं ये वीडियो क्यो बना रहा हूं, और किस subject से related बना रहा हूं और ये आपके second semester में कितना helpful है, चाहिए वो mechanical का student हो, चाहिए civil का student हो, चाहिए electronics, चाहिए electrical का student हो तो बैटा, simple सी बात ये है, कि जब आप लोग second semester में आया होंगे, तो आप लोग के subject में एक book होगा, जिसका नाम होगा engineering mechanics Engineering mechanics, क्या होता है बैटा, उसमें किन किन चीजों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, वो हमें ले exam में किस तरह से helpful है, और आगे जब आप कोई B.T.E.C. करते हैं या और कोई course करते हैं, तो उसमें हमारे लिए ये कितना helpful होगा, वो सारी बाते करेंगे इस पूरे episode में चली बैटा, स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले बात आती है बैटा, कि जब भी हम कोई subject पढ़ने जाते हैं, तो हमें कौन सा subject पढ़ना है, और वो किस तरह से हमारे लिए useful है, practical life में, उसके बारे में हमें knowledge होना चाहिए जैसे एक छोटा से example आपके साथ लूँ, अगर मैं कहूँ कि आप हिंदी पढ़ते हैं, तो हिंदी क्यों पढ़ते हैं, हिंदी इसलिए पढ़ते हैं बैटा, क्योंकि ये हमारी मातरिभासा है, मदर टंग है, दूसरा बैटा, आप लोग math क्यों पढ़ते हैं, math इसलिए पढ़ते हैं, तो English इसलिए पढ़ते हैं बैटा, क्योंकि ये international language है, ये पूरी दुनिया में बोले जाने वाली एक मातर भासा है, जिसका knowledge हमें से अच्छे से होना चाहिए, तो same to same बैटा, हम यहां देख रहे हैं, कि हिंदी पढ़ते हैं हमारी मातरिभासा है, math पढ़ते ह इना national language को समझने के लिए, तो उसी तरह से ये जो mechanics लगाया गया है, ये क्यों पढ़ेंगे, तो पहले हम लोग समझते हैं, कि mechanics हम लोग क्यों पढ़ेंगे, देखें बैटा, mechanics को पढ़ने का main, जो main उद्दे से है, वो ये है कि mechanics होता है, वो हमें different type के force, और उस force से होने वा इसी को ध्यान में रखते हुए, अगर हम एक language में बोलें, एक इसकी परिभासा बताएं, तो ये हो सकती है, कि mechanics जो हैंने बैटा, वो different type के force और उनके effect के बारे में हमें knowledge provide कराती है, हमें educations देती है, हमें चीजों को बताती है, अब उसी तरह से बात करेंगे, अब आप को हो हाँ, बिल्कुल सही बात है बैटा, अब इसकी जो best definitions है, वो कैसे है, जरा ध्यान से सुनते हैं, तो चलिए बैटा, हम लोग ये सारी बाते हैं ना करते हुए, हम लोग आते हैं में अपने subject पे, तो हमारा subject है mechanics, तो mechanics क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, मैं जो बोल रहा mechanics की एक branch है, जो different type के force और उनके behavior के बारे में हमें बताती है, या यूँ कह लिजे कि mechanics, physics की एक ऐसी branch है, जिसके थूँ हम लोग different type के force और उनके behavior के बारे में क्या करते हैं, study करते हैं, ठीक है, तो मैं फिर से एक बार यहां repeat करता हूँ, कि mechanics जो है बटा हुआ हमारा क्या है, physics की एक branch है, जिसमें different type के force और उनके behavior के बारे में study करते हैं, अच्छा, चलो, आप तो ही हमें पता चल गया कि different type के force के बारे में हमें बढ़ना है, अरे वा, भाई, यहां पर आप force का नाम आ रहा है, तो force क्या होता है, जरा आप लोग बता है, यह force क्या होता है, ठीक है, आ जिसे किसी body पर apply कर दिया जाए, यानि जब किसी body पर इसको लोग लगा देते हैं, तो वो उसके shape, size, direction और dimension को change कर देता है, या change करने का प्रयास करता है, यानि हम कह सकते हैं, कि force एक external cause है, जिसे किसी body पर apply कर देते हैं, तो वो उसके shape, size, direction और dimension में change कर देता है, या change करने क करता है ठीक है ना अब बात आ गई फोर्स की तो फोर्स तो हम लोगों ने समझ लिया अब बात करते हम आगे टाइपस आफ फोर्स की अच्छा फोर्स तो हमने समझ लिया लेकिन फोर्स मेंली कितने टाइपस का होता है तो फोर्स मेंली कितने टाइपस का होता है तो फोर्स मे अब दूसरा अटाबेट हमारा compressive force अब कुछ बच्चो अब हमें tensile force और compressive force के बारे में इसकी definition समझते हैं और इनके effect के बारे में क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि mechanics में हमनों different type के force के बारे में पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे साथ ही साथ उन forces का क्या effect है उसके बारे में भी पढ़ेंगे तो हमें पता तो चल गया कि mechanics physics की एक branch है जिसमें different type के force और उनके behavior के बारे में study करेंगे तो हमें different type के force तो पता चल गया कौन सा tensile और compressive force अब बात करते हैं tensile force क्या होता है आप लोग बता सकते हैं तो अच्छी बात है नहीं आये तो चलते हैं देखते हैं बेटा tensile force क्या होता है जब किसी body पर हम लोग force लगाते हैं तो वह यह force क्या करता है न उस body की dimensions को बदल देता है और बदलना का मतलब क्या है कि बढ़हा देता है अब मैं क्या बता रहा हूं कि अगर मालेजे कि अगर यह कोई body है इस पर हमने अगर यह वाला force कौन सा force लगा देते हैं तो यह इसकी size को क्या कर देता है बढ़हा देता है आगी बात समझ में लेकिन यह छोटे बच्चों के definitions हैं आप एक इनियर बनेंगे आने वाले time में कि mystery बनेंगे यह depend करेगा हमारी सोच और हमारे काम करने के तरीके पे तो बेटा यह छोटे बच्चे देत हैं कि tensile force वा force होता है जिसे किसी body पर लगा देते हैं तो वह उसकी size को बढ़ा देता है नहीं यह mystery का हो गया अब engineers क्या देते हैं definition उसको जला सुनिए हम सब को पता है कि दुनिया में जितनी भी bodies हैं वो छोटे छोटे particle से मिल करके बनी हुई है ठीक है ते दुनिया में जितनी भी body हैं वो छोटे छोटे कणों से मिलके बना है और जब हम यह tensile force हम उस body पर लगा देते हैं किस body पर जो छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना है तो वह उसके बीच की दूरी को बढ़ा देता है जैसे अगर ये एक बोड़ी थी जो छोटे-छोटे कणों से मिल करके बनी थी जब हमने ये लगा दिया तो ये कणों के बीच की दूरी को बढ़ा दिया अच्छा कणों के बीच की दूरी बढ़ जाएगा तो होल ओभर उस बोड़ी की डै बढ़ा देते हैं तो उस body के particle I mean कड़ों के बीच की दूरी को बढ़ा देता है जिसके थूरू उस body की dimension क्या हो जाती है बढ़ा जाती है समझा गया अब इसका उल्टा compressive force दूसरे टाइप का कौन सा force compressive force compressive force क्या होगा तो हम लोग इंजीनियर वाली definition देंगे कि हम सबको पता है कि दुनिया में जितनी भी body है वो छोटे छोटे कड़ों से मिल करके बनी है यानि छोटे छोटे small particle से मिल करके बनी है अब जब हम उस body पर उस body पर हम जब compressive force लगा देते हैं तो ये compressive force क्या करता है उस body के जो की छोटे छोटे particle से मिल के बना है उनके बीच की दूरी को कम कर देता है, जब उनके बीच की दूरी को कम कर देता है, तो होल ओबर क्या होगा, जब इसी के बीच की दूरी को हम कम कर देते हैं, तो उसकी साइच क्या हो जाती है, आटोमेटिक कम हो जाती है, तो हम ये बता सकते हैं, कि कंप्रेसिफ फोर्स वह फोर्स होता ह जिसे किसी बॉडी पर लगा देते हैं तो उस बॉडी के टीकिल बीच की दूरी को क्या कर देता है के था सब्सक्राइब जिसके थू झभी की डाइमेंसंस चोटी हो जाती है समझना के बाद अच्छा बार बार हम एक बात बोल रहे हैं कि जब हम किसी बोडी पर जब हम किसी बोडी पर जब हम किसी बोडी पर बोडी क्या है हमने फोर्स के बारे में पढ़ लिया दो टाइप उनके पढ़ लिये उनके इफेक्ट जान लिये अब हम जिस पर इनको apply करें पर उसको भी तो समझ लें body क्या होता है तो आप लोग body यानि वस्तू की definitions दीजिए चलिए body की definitions के habitat body वो कड़ों का समू होता है कह सकते हैं यानि छोटे छोटे पार्टिकल का एक group होता है ठीक है न जो एक निश्चित अस्थान घेरता है चाहे हम उसे किसी भी दिशा में रख दे जैसे for example यह मेरा मार्का है यह छोटे छोटे कड़ों से मिलके बना है तो यह एक body है और यह एक निश्चित अस्थान घेरेगा चाहे हम उसे कहीं भी रख दे अगर हम अपने हाग पे रखते हैं तब भी वो इतनी जगह घेरेगा यहां रखते हैं तब भी उतनी जगह घेरेगा चाहे इस दिशा में रखते हैं तब भी उतनी जगह यह घेरेगा तो हम क्या definitions दे सकते हैं body की कड़ों का वह समूं यानि group of particles यानि कड़ों का वह समूं जो एक निश्चीत अस्थान गेरता है चाहे हम उसे किसी भी दिशा में रखते हैं अगर English में सकीटी निशन दे तो group of particles which occupy a defined place या space in any particular direction और in any direction यानि the group of particles which occupy a defined place in any direction कड़ों का वह समूं जो एक निश्चीत अस्थान गेरता है उसे body कहते हैं चाहे हम उसे किसी भी दिशा में रखते हैं चलिए तो अब हमें फोर्स समझ में आ गया में टाइप साफ फोर्स समझ में आ गया दो compressive और tensile और उनके effect भी समझ में आ गये देखते हैं तो चलिए बेटा मैं इसको जला रफ कर देता हूं और हम बढ़ते हैं अब टाइप साफ बॉड़ी पर तो टाइप साफ बॉड़ी को समझने के लिए बेटा आपसे बस एक सिंपल सा question पूछता हूं इस दुनिया में इंसान कितने अज़ें हैं human three type के एक दो मेल टाइप एक फीमेल टाइप और एक m xl टाइप आरे वहं वाले टाइप वहले तीस्रे टाइप वाले कंन कर से कोई बात नहीं तो मैंने बताया जिस तरह से दुनिया में तीन तरह के human होते हैं कहूंसे male type, female type और MXL type उसी तरह से दुनिया में mainly three types की body होती है जो mechanics के अंदर huge की जाती है, engineering के अंदर huge की जाती है, तो पहली body क्या है, types of body में एक होता हमारा rigid body दूसरा हमारा elastic body elastic body, तीसरा बेटा हमारा plastic body अच्छा, अब आप बोलोगे की सर, आप तो कहते है, male type female type, और MXL type तो ये आप rigid, elastic और plastic क्या पढ़ा रहे हो बेटा हम उन से उनको relate कर रहे थे चलिए, चला देखते हैं, rigid body इसको क्यों बोलते हैं, आपने action movies देखा होगा, movies में कहता है, गुंडा hero को मारता है बता तेरा दोस्त कहा है वो कहता चाहे तो मुझे कितना भी मार ले, मैं नहीं बताऊँगा कि मेरा दोस्त कहा है तो उसके साथ ही कहते हैं, ये तो बड़ा rigid आदमी है यार, इसको कितना भी मार लो इसमें तो कोई changing ही नहीं आ रहा है तो बोलता है, इसका मतलब ये मर्द की जुबान है उसी तरह से बेटा, नेचर में एक ऐसी बोड़ी दिया है जो, जिसको हमलों rigid body बोलेंगे, यानि rigid body क्या होगा उसकी definitions ध्यान से सुलिए rigid body, वह body होता है बेटा, जिस पर हम चाहे जितना भी force लगा ले उसके particles के बीच कोई deformation नहीं होता है deformation का मतलब कि position में कोई changing नहीं होता है ज़रा समझे, मैं क्या कहना चाहता हूँ जैसे मैंने कह दिया कि ये एक rigid body है ये छोटे-छोटे कणों से मिल करके बना है, ये A से B से, C से, D से E से, F ऐसे particles से मिल करके बना है rigid body जब हम इस पर बहुत सारे force लगा रहे है चाहे tensile, चाहे compressive इस पर इन forces का कोई effect ही नहीं पड़ रहा है I mean जो particle जहां है A जहां है वो वही है B जहां है वही है, C जहां है वही है, D जहां है वही है I mean एक ऐसी body जिस पर external force लगाने से उसके particles की बीच कोई deformation नहीं हो Deformation का मतलब कि एक जगा से दूसरे जगा इनका अस्थाना तरण नहों तो ऐसी body को rigid body बोलेंगे यानि सो बातों की एक बात हम ये भी कह सकते हैं कि rigid body वह body होती है जिस पर force लगाने से उसमें कोई changes होता ही नहीं है अच्छा आप ये बताओ क्या दुनिया में ऐसी कोई body है जो 100% rigid है अगर ऐसी कोई body है तो हमारे किसी काम का नहीं क्योंकि हम engineers हैं हम तो जो भी चीज लेते हैं उनको काट पीट के इतने छोटे छोटे टुकडे करते हैं कि पहचानना मुश्किल हो जाता है कि वो है क्या ठीक है ना यानि सिंपल सी बात है engineering में हम उनी चीजों का यूज करते हैं जिस पर force का effect पड़ता है लेकिन हम लोग फिर भी इसको rigid क्यों बोलते हैं इसलिए rigid बोलते बटा कि जब हम engineering में कोई भी चीज बनाएंगे तो अब हम एक particular force उसके लगाएंगे आप ज़र अस द्यान से सोचेगा engineer जितनी भी चीज बनाता है उस पर एक force work कराने के लिए लगाता है जब हम कोई भी चीज बनाएंगे तो माल लिजे कि हम pull बना रहे हैं तो pull बनाएंगे तो हम मानते हैं कि 100 लोगों को चड़ने के लिए पूल बनाना है कि 100 लोग एक साथ चड़ें तो वो pull break ना हो टूटे अगर 100 लोगों के चड़ने से वो pull break हो गया तो हम कहेंगे कि इसका मतलब ये pull rigid नहीं है लेकिन 100 लोगों के चलने के लिए अपने pull बनाया उस पर 1500 लोग चड़ गए 200 लोग चड़ गए 300 लोग चड़ गए फिर भी वो pull damage नहीं हुआ break नहीं हुआ तो हम कहेंगे ये बहुत rigid है हाला कि वो rigid तो है नहीं क्यों? क्योंकि वो भी चोटे चोटे कणों से मिलके बनाए particles से मिलके बनाए तो तो तोड़ा तो जाібही सकता है या जोड़ के जब कीसी चीच को हम बनाया तो उस को तोड़ भी सकते है लेकिन हम जिस desires के लिए लिए बनाया है हम जिस काम के लिए लकडी और यहां पर ले लिया सोयल मिठी ले लिया अब इन दोनों में रिजिट कौन रिजिट का मज़ब कौन ज्यादा लोड बीयर कर सकता है जिस पर ज्यादा फोर्स अलगा पड़े से ब्रेक करने के लिए तो हम आप कोगे कि सर रिजिट में ये बुल्ड हो गया अच्छ ये रिजिट था जब हमने इसका इसका कंपेर किया तो ये रिजिट हो गया इसका इसका कंपेर किया तो ये रिजिट हो गया और डायमंड अगर हमने रख दिया इसका मतब कि दुनिया का तो सबसे हाड़ेस्ट माटिरियल है लेकिन फिर भी आप देखिए डायमंड को भी चोटा-चोटा हम लोग तोड लेते हैं, उसे देखते हैं कि ear ring में, nose ring में, या अंगूठी में भी हम लोग उसको use करेते हैं, अब आप बताइए, अगर इस पर force का effect पड़ता ना, तो क्या हम उसको काट सकते थे, नहीं काट सकते, और काटते नहीं तो हमारे किसी use का नहीं हो गया, जिस काम में हम उसको लगा रहे हैं, हमें उससे काम लेना है, उस load से अगर वो fail हो जाता है, तो हम बोलेंगे कि यह rigid नहीं है, और अगर नहीं fail होता है, तो वो rigid है, बड़ी लंबी बात होगी, एक rigid topic को लेकर के, फिर से फिर फिर एक छोटी सी definition इसकी सुन लिजे, last time Rigid body, वह body होता है, जिस पर force लगाने से, उस force का उस body पर कोई effect नहीं पड़ता है, I mean उसके particles के बिच कोई deformation नहीं होता, लेकिन दुनिया में कोई भी ऐसी body नहीं है, जो totally rigid है, ठीक है ना, यह सिर्फ हम compare करके बता सकते हैं, कि कौन किसके compare में rigid है, जैसे लकडी और मिटी, लकडी और पत्थर के compare में, पत्थर और लोहे के compare में लोहा है, लोहा और हीरा, इसके compare में हीरा है, लेकिन कोई भी इसमें totally rigid नहीं है, चलिए समझ में आ गया, अब बढ़ते हैं, दूसरी body की तरफ, जिसका नाम है elastic body, अब बात करें हैं हम लोग elastic body की, अच्छा, अब मैं इसको female से compare करता हूं, जिसे male को उमने, rigid को उमने male से किया था, ये मर्द की जुबाने तुम चाहे जितना भी force लगा लो, हम अपने बातों को नहीं बदलेंगे, लेकिन female को मैं elastic body से क्यों compare करता हूं, देखे female nature क्या होता है, जब आपके साथ हैं, अरे साथ का मतलब girlfriend नहीं, कोई और समाज लो, ठीक है ना, तो अब जब वो आपके साथ हैं, तो आप जब उनसे बोलोगे, कि भाई साथ, देख मैं तुझे कोई बात बता रहा हूं, तू किसी से बताईए मत, तो कहां हां, ममी की कसम, सबकी कसम, मैं किसी से ना बताऊं, तुम जो कहतोगी मैं वैसे ह करोंगी, तुम जैसे रखोगी मैं वैसे ही रह लोंगी, लेकिन जब तक आप उन पर अपना इफेक्ट डाले हैं, तब तक तो वो आपके एकोडिंग चलती हैं, लेकिन जैसे ही आपका इफेक्ट खतम हुआ, भाई साब फिर अपने इनिसियल कंडिशन में आ जाती हैं, अ वो भी उससे वही कहती है, क्या कहती है, मैं तुझे एक बात बताऊंगी, तू किसी से बताईए मत, हमें उसने ये बताया है, यानि फीमेल का नेचर क्या होता है, फीमेल का नेचर है बेटा, कि जब तक आप उनको अपने कोडिंग उन पर प्रेसलाइजड हो, तो आपके क बाडिंग चलेंगी, और जैसे आप अपने प्रेसर को हटाते हो, वो फिर अपने रिमूबल फॉम्ब आ जाती है, नेचर ने भी बिल्कुल वैसी एक बाडि दिया, जिसका नाम था, इलास्टिक बाडि, अब इलास्टिक बाडि क्या होता है, जरा इसको समझे, फीमेल को जो हम इस पर फोर्स लगाते हैं, तो यह सी पार्टिकल के पर चला जाता है, डी पार्टिकल एफ पर चला जाता है, बी पार्टिकल जेट पर चला जाता है, और एपार्टिकल एम पर चला जाता है, देखिए, मैंने का कि यह एक एलास्टिक बाडि है, जिस पर हमने फोर्स लगाया तो ये पार्टिकल M पे चला गया, B पार्टिकल Z पे चला गया, और D पार्टिकल F पे चला गया और C पार्टिकल K पर चला गया यानि यहाँ पर Deformation हो गया उसमें Rigid Body में क्या था Horse लगाने से Deformation नहीं हुआ था लेकिन इसमें क्या हो गया Deformation हो गया लेकिन यह जो Deformation है पर्मानेंट Deformation नहीं है पर्मानेंट का मतलब कि यह अगर A से M पे चला गया तो ऐसा नहीं है कि M पे ही रहेगा अभी M पर क्यों है क्योंकि आपने इस पर Force लगा रखा है जब आप Force लगा रखे हैं तो जो Particle A पर था वो M पर चला गया क्योंकि आपने इस पर Force लगा है और जैसे ही आप अपना Force रिमूब करते हो यह फिर से M से A पर चलाएगा Z से B पर चलाएगा F से D पर चलाएगा और K से C पर चलाएगा यानि हम यहाद देख रहे हैं कि Elastic Body का Nature कैसा है एक ऐसा Nature है कि जब हम उस पर Force लगा रहे हैं तो उसके Particles के बीच Deformation तो हो जा रहा है लेकिन Deformation यह Permanent नहीं हो रहा है जैसे हम Force अटाते हैं जो Particle जिस अवस्था में जहां पर था वहीं वापस लोटाता है तो अब फिर से इसकी Definition समझे लिजे कि Elastic Body वह Body होती है जिस पर पर्टिकल से उसके Particles के बीच Deformation तो होता है लेकिन Permanent Deformation नहीं होता जैसे हम Force को हटाते हैं वह Particle अपने Initial Condition या Position यानि प्रारमधिक अवस्था में लोटाता है तो ऐसी Body को क्या बोलते हैं Elastic Body बोलते हैं अब जैसे Spring Example के लिए Spring ले लिजे Spring को आप खीचिए चोड़ दीजे तो पहले खीचें Force लगा है तो देखिए यहाँ पर है और जैसे चोड़ दीए तो फिर वापस आखिए Elastic जो बालो में लगाते हैं हाथ में लगाते है rubber band उसको क्या करते हैं खीचेंगे तो बढ़ जाएगा चोड़ेंगे तो फिर compress हो जाएगा यानि जब force लगाया तो उसके particles के भी deformation हो गया और जैसे force अठाया वो particle फिर वहीं आ गया तो फिर वो अपने actual shape में वापस आजाती है चलो दो body तो समझ में आ गई अब बात करते हैं दुनिया के तीसरे type के human के बारे में यानि plastic body यानि MXL type इनको में MXL type क्या होते हैं ना तो ये male type होती है ना तो ये female type होती है और ये male भी होती है और female भी होती है यानि plastic body क्या होता है जैसे ध्यान से समझे Plastic body एक ऐसी body होती है जिस पर force लगा देने से उनके particles के बीच permanent deformation हो जाता है permanent deformation का मतलब कि अगर हमने इस पर force लगाया जो particle A पर था और force लगाने से ये particle A से B पर चलाया कहां चलाया? A से B पर चलाया तो अब force हटा भी लेंगे न तो अब ये पार्टिकल B से A पर नहीं जाएगा, तो आप कह सकते हो ना कि फोर्स लगाने से पार्टिकल का पर्मानेंट डिफॉर्मेशन हो गया, तो ऐसी बोडी को क्या बोलेंगे, प्लास्टिक बोडी बोलेंगे, और इसका एक्जामपल क्या है, माली जे की साबून है, आ अब अगर आप लोग को इतनी बाते समझ में आगई, तो अब बढ़ते हो, वीडियम की तरफ थे उन्हें बिलिब्रियम कि होता है इसको हींदी नुए वेता हींension स्टूडेंट होगें, वो स्टूड़ा बूत कुछ तूड़ा- गठंस के बारेशिंदेट होंगे लेकिन फिर भी आईए मैं आप लोगों को बताता हूं कि equilibrium होता क्या है equilibrium का मतलब क्या होता है रहे बटा कि जब हम कोई भी चीज लेने कोई भी medium लेने अगर उस medium के सभी particle एक phase में हो जाएं एक ही अवस्था में हो जाएं तो उसको हम लोग बोलेंगे कि यह equilibrium की condition में है लेकिन यह सब chemistry की language है हम mechanics के अंदर इसको किस तरह से define करेंगे आएए देखते है equilibrium क्या होता है यानि equilibrium क्या होता है कि force लगाने से क्या फोर्स लगाने से अच्छा फोर्स बार बार क्यों बोल रहा हूं क्यों बहुए mechanics ही पढ़ते हैं फोर्स को जनने के लिए तो फोर्स लगाने से अगर उस particles में यानि उस body के कि state में कोई changing नहीं आती है state का मतलब कि अगर वो रुका है तो रुका रहेगा चल रहा है तो चलता रहेगा जिस speed से चल रहा था उसी speed से चलेगा तो ऐसे body को equilibrium state में बोलेंगे जैसे फर इक्जामपल यह दिवार है दिवार पर हमने फोर्स लगाया और फिर भी यह क्या है रुकी हुई है तो हम बोलेंगे कि यह दिवार equilibrium condition में है लेकिए equilibrium के भी type होंगे इसको हमनों define कैसे करेंगे तो आई उसको सब्सक्राइब ताइप साफ equilibrium में टाइप साफ equilibrium क्या होता है equilibrium में दो तरगा होता है एक होता है static equilibrium दूसरा होता है बैटा हमारा dynamic equilibrium static equilibrium क्या है सपोर्च करें बैटा कि यह एक body है हमने इस पर force लगाया हमने इस पर बहुत सारा force लगाया force लगाने से यह body जहां थी A point पे थी तो यह A ही point पर है force लगाने से इस body के position में कोई changing नहीं आई तो ऐसी body को बोलेंगे कि यह static equilibrium में है यानि force लगाने से इस पर force का प्रभाव पढ़ता ही नहीं है तो इसको बोलेंगे कि यह static equilibrium में है आगी बाद समझ में लेकिन जलत ध्यान समझें दूसरा एक्जाम पर यह एक body है कार है यह हमारी की वाली कार है यह सब की BMW होती है यह हमारी के हिसाब से चल रहे है यह एक गाड़ी अब गाड़ी मुविंग कंडिशन में है तो हम बोलिंग के डाइनामिक फ़र्म में है लेकिन हमने क्या-क्या पीछे से बहुत सारा इस पर फोर्स लगा दिया फोर्स लगा दिया अभी इन फोर्स की वज़ा से जो इसकी सिसपी टू किलो मीटर पर मिनट है वह चेंज नहीं हुई अब भी फोर्स लगाने के बाद भी यह जो कार है चलती हुई ट्रेन में तो आप लोग बैठ ही होंगे या उतरे होंगे तो देखे जब ट्रेन चल देती है तो सो लोग पचास लोग चड़ते हैं पचास लोग उतरते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि चड़ने से स्पीड उसके कम हो जाती है और उतरने से स्पीड जादा हो जाती है चाहे आप उस पर फोर्स लगाओ और चाहे हटाओ उसके स्पीड में कोई चेंजिन नहीं होती है तो हम कह सकते हैं कि जो चलती हूँ ट्रेन है वो क्या है डाइनामिक इकलुबिरियम है तो फोर्स लगाने से उसके स्पीड में कोई चेंजिन नहीं हो समझ मेंगाओ बात करते हैं अगले टॉपिक इन सेंटर आफ ग्रेविटी आफ बोली अब यहां से थोड़ा सा खेल सुरू होता है आप लोग के मकेनिक्स में जिसको बार बार यह चीज़े टॉपिक आएंगे आप लोग के लिए तो इनको ज़रा ध्यान से समझेगा अब बात करेंगे हम लोग सेंटर आफ ग्रेविटी आफ बॉड़ी अच्छा ध्यान से समझेगा यह है हमारी एक बॉड़ी चीज़े यह एक बॉड़ी है और हमने बताया कि दुनिया में जितनी भी बॉड़ी है वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिल के बनी है तो मैं मानता ह पर ध्यान से समझेगा तो अब हमने कहा कि एक ऐसी वोड़ी जो छोटे छोटे पार्टिकल से क्या है मिल करके बना है इन सकाइज कंछ comment С No likِ कुछ न कुछ, मास तो होगा ही, अब इनका मास इस बॉड़ी के जिस पॉइंट पर कंसंट्रेट करेगा, इस बॉड़ी के जिस बिंदू पर केंदरित माना जाएगा, उसी बॉड़ी पॉइंट को बोलेंगे, सेंटर आफ ग्रेविटी, अच्छा, अगर इस समझ में नहीं ह तो थोड़ा तरीके से समझो, जैसे for example, हम एक दिवार बन, एक इंट ले लें, तो एक इंट का अपना खुद का सेंटर आफ ग्रेविटी होता है, सेंटर आफ ग्रेविटी का मतब भी जैसे इसका सेंटर आफ ग्रेविटी अगर यहाँ है, तो मैं इसको बीच में इसे अपना है, उन सभी कड़ों का भार उस बोड़ी के जिस बिंदू पर काम करता है, उस बिंदू को बोलते हैं सेंटर आफ ग्रेविटी, इसको और डीटेल में समझेंगे, इसका एक चेप्टर है, लास्ट में सेंटर आफ ग्रेविटी एंड सेंटरोईड, करके एक ये सभी कड़ों का भार, जो है, जितना भी है, वो इस बिंदू पर, इस बिंदू पर कार कर रहा है, तो इसको बोलेंगे सेंटर अफ ग्रेविटी, इसको कैपिटल जी से नोट करेंगे, चीक है ना, अब आगे देखे, लाइन आफ एक्षन, लाइन आफ एक्षन क्या होता ह है, आभी जड़ा फिर से समझ दीजे, ये एक है बोडी, जिसकी सेंटर अफ ग्रेविटी है, ये, सेंटर अफ ग्रेविटी का मतलब कि ये वो पॉइंट है, जिसमें इस पूरे बोडी का, इस पूरे बोडी का भार, इस पर केंदृत है, तो इसके सेंटर अफ ग्रेविट ने आटाव ग्राविटेती से पास होने वाले लाइन को सेंटर आफ ग्रेविट सुरी लाइन अफेक्षन कहेंगे लेकिन इसका यूज चैनिति अब समझेंगे इसका यूज क्या है lorsqurianic में बहुत इंप्वर्टेंट पॉइंट है जो पूरे मकेनिक्स की जान है यह हमारे इतना है फुल है कि जो इसको समझ लेता है उसे दुनिया में कोई भी नुमेरिकल कोई दे भावत तरीके से उसको कर सकता है चलिए लाइन अफेक्शन का मतलग क्यों देटा सबसे पहली बात तो यह सेंटर आफ ग्रेवि एक्सटरनल फोर्स लगा रहे लेकिन यह सारे फोर्स एक्सटरनल न लग करके यह सभी फोर्स इस लाइन पर लगे हुए माने जाते हैं यानि इनका जो में प्रभावना वह इन लाइनों पर लगता हुआ माना जाता है यानि लाइन आफ एक्सन वह लाइन होती है जो किसी रिजिड बोड़ी के सेंटर आफ ग्रेविटी से पास होती है और जितने भी एक्सटरनल फोर्स हम लगाते हैं सभी फोर्स उसी लाइन पर लगा हुआ माना जाता है अच्छा जब यह पोर्स इस लाइन पर लगा हुआ को माना जाएगा तो यह कौन सी बड़ी बात हुई इससे में क्या फायदा हुआ हाँ अब मेन फायदे की बात समझे जरा चाहे बॉडी पे लगे चाहे लाइन आफ एक्षन पे लगे आपके इसाब से तो क्या फरक पढ़ना चाहिए लेकिन मेकेनिक्स में इसका हुद बड़ यह लाइन आफ एक्षन अब इस पर अगर एक कोई फोर्स एफ लगा है एक पॉइंट पर और वो लगा है लाइन आफ एक्षन से थीटा एंगल पर है ध्यान से समझेगा यह एक बॉडी है जिसकी लाइन आफ एक्षन पर किस पर लाइन आफ एक्षन पर कोई एफ फोर्स इतने पर स्बस्क्राइब को यह पर कर सकते हैं अ कि सर्थ इतनी होनी कोई प्रभाव B पर देखने को मिलेगा यानि आप क्या कह सकते हैं एक नंबर या दो नंबर के डिफिनीशन आती है आप लोग के बोड के एक्जाम में कि असथ्षानांतरण सिलता का सिधानत क्या है कि अगर कोई पर सकते हैं व पर इंगल या किसी दिशा में लगा है तो उसको हम उसी line of action के किसी point पर transfer कर सकते हैं यानि अस्थरांतरित कर सकते हैं लेकिन सर्थ इतनी होने चाहिए कि ना तो force की magnitude बदलना चाहिए अगर F है तो F रहना चाहिए और अगर theta है ना तो angle बदलना चाहिए या इमिन ना तो दिसा बदलनी चाहिए अगर theta है तो theta रहना चाहिए ऐसा करने से जो प्रभाव उसका पहले point पर था वही प्रभाव दूसरे point पर होगा फिट से बडिफिनिशन बता देता हूँ force transmissibility law के according अगर किसी body पर हम लोग force लगा दे sorry force transmissibility law के according किसी force को हम लोग उसके line of action पर एक point से दूसरे point पर transfer कर सकते हैं बिना magnitude और direction change किये ऐसा करने से उसके प्रभाव में कोई changing नहीं आता है last में बमनों पढ़ेंगे बेटा आज की topic कितना ही रहा आज का topic हमारा last है free body diagram और इस तरह से आपका पहला chapter maximum खतम हो चुका है एक बार आप लोग पढ़िएगा और हाँ फिर से हम वापस इस topic पर आएंगे लेकिन वो next video में आएंगे लेकिन इसको पहले एक बार ज़र समझ येगा तो बात करते हैं बेटा हम लोग इसकी free body diagram की free body diagram क्या होता है अगर किसी particular हम एक body का एक chain है कई सारे body का एक chain है ये जैसे A, B और C इसके उल्टीन पार्ट है हमें B पार्ट के बारे में क्या करना है study करना है या B body के बारे में information निकालना है देखिए ये क्या है group of body है हमें B body के बारे में information collect करना है तो हम इस B body को इस पूरे system से काटके बाहर निकालेंगे और इसका एक diagram बनाएंगे इसके study के लिए तो इसी body को free body diagram कहा जाएगा FBD free body diagram इसलिए बोला जाएगा क्योंकि इस पूरे system से ये इस body को हम लोगोंने free कर दिया है तो free body diagram क्या होता है जब किसी system से किसी particular body part को काट करके अलग उसका diagram बनाते हैं तो उसको बोलते है free body diagram हम लोगों ऐसा क्यों करते हैं ताकि हम उसी body के बारे में अच्छे से कोई information निकालें तो I hope कि बेटा आप लोगों इतनी सारे चीज़े समझ में आई होगी थोड़ा वीडियो में इधर उदर होता है चलता रहता है बेटा बहुत जादा experience नहीं है मुझे इन सब बातों का वीडियो का लेकिन फिर भी I hope कि आप लोगो अगर मेरे पढ़ायने में 20% भी समझ में आ गया तो मेरे पढ़ाना थोड़ा सफल मानूंगा मैं अपने लिए पेटा ये वीडियो आप लोगो देख लीजे और फिर लौट तेंगे हम लोग दूसरे वीडियो में What is the mechanics और उनकी ये जो statics mechanics क्या होता है dynamics क्या होता है kinetics क्या होता है और kinematics क्या होता है इसके बारे में हम लोग समझेंगे तो इस वीडियो में इतना ही Thank you so much Have a nice day